तो वेलकम डियर Students, मैं ajaz_laddan फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने यहाँ प्रश्न है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को तो दबाना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को दबाने से ही आपको आगे भी इस तरह के वीडियोस को, वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो यहाँ प्रश्न है, sarkari seva kise kehte hai? स्पष्ट रूप से समझ रहे हैं, सरकारी सेवा, सेवा हम किसको बोलते हैं? देखिए, जब हम किसी प्रकार का मानसिक या शारीरिक कार्य करते हैं तो उसको सेवा बोलते हैं। जैसे शिक्षक विद्यालय में पढ़ाते हैं तो वो सेवा प्रदान करता है और उसके बदले में उसे पैसा मिलता है। उसी प्रकार कोई डॉक्टर जो है अपने मरीजों को देखता है तो उसको सेवा बोलते हैं। मरीजों को देखना क्या है? सेवा है, और उस सेवा के बदले में उसे क्या मिलता है? वेतन मिलता है। तो जब हम कोई सेवा करेंगे और उस सेवा के बदले में हमें सरकार पैसा देगा, कौन देगा? सरकार पैसा देगा, तो उसे हम लोग सरकारी सेवा बोलेंगे। यानी हम सरकार के लिए कोई कार्य करें और सरकार उसके बदले में हमें पैसा दे तो उसको सरकारी सेवा कहते हैं। तो आइए इसके उत्तर में और बारीकी से समझ लेते हैं। तो यहाँ उत्तर में है ऐसा सेवा, ऐसा सेवा, तो कैसा सेवा, इसके लिए तो आगे देखना पड़ेगा। जिसके अंतर्गत, मतलब इस सेवा के अंतर्गत देश वो राज्य की सरकार लोगों को काम के बदले मासिक वेतन देती है। यानी इसकी, इस सेवा के अंतर्गत क्या है, देश वो राज्य की सरकार लोगों को क्या देती है? लोगों को काम के बदले मासिक वेतन देती है। मासिक मतलब होता है महीने का, तो मासिक वेतन मतलब महीने का वेतन। और इसके बदले में, यानी ये जो वेतन सरकार देती है, इस वेतन के बदले में, इसके बदले में मतलब वेतन के बदले में उनसे, उनसे मतलब जिनको वो वेतन देता है ऐसे लोगों से विभिन्न क्षेत्रों में काम लेती है, तो उसे सरकारी सेवा कहा जाता है। स्पष्ट बात है, सरकारी सेवा में देश या राज्य की सरकार लोगों को काम के बदले में मासिक वेतन देता है और इस वेतन के बदले में लोगों से विभिन्न क्षेत्रों में क्या लेती है, काम लेती है। तो ऐसी ही सेवा को हम लोग सरकारी सेवा कहते हैं। सरकारी सेवा के कुछ उदाहरण है, यानी सरकारी जो सेवा है जिस क्षेत्र में सरकार पैसा देकर के काम करवाता है लोगों को, वो क्षेत्र देखिए क्या क्या है। पहला है सैन्य सेवा। सैन्य मतलब सैनिकों का जो सेवा है उसी को बोलेंगे। सैनिक किसका होता है? सरकार का होता है।
शिक्षा सेवा, शिक्षा के क्षेत्र में भी सरकार जो है वेतन दे करके शिक्षकों को शिक्षा के क्षेत्र में काम लेता है। वैसे ये जो है गैर सरकारी भी होता है, लेकिन शिक्षा जो है सरकारी सेवा में भी है। उसी प्रकार स्वास्थ्य, ये भी सरकारी सेवा है, यानी बहुत सारे सरकारी अस्पताल हैं जहां पर स्वास्थ्य से संबंधित कई कर्मचारी आपको देखने को मिलेंगे और इनको वेतन देने का काम कौन करता है? सरकार करता है। उसी तरह अभियंत्रण सेवा, अभियंत्रण सेवा मतलब इंजीनियरिंग वाला जो सेवा है वो वाला। और यहाँ पे अंत में है वित्त सेवा, यानी वित्त से संबंधित वित्त एवं बैंकिंग सेवा, यानी बहुत सारे वित्तीय संस्थान, वित्त मतलब होता है रुपया, तो रुपया से संबंधित सेवा को वित्तीय सेवा। बैंकिंग सेवा यानी बहुत सारे बैंक ऐसे हैं जो सरकारी हैं, तो ऐसे बैंकों को हम लोग सरकारी सेवा के अंतर्गत रखेंगे। तो यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस तरह का वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में भी जा करके देख सकते हैं। धन्यवाद।